तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, बहुत सारे लोग प्लेनेट सुजाकू की तरफ बढ़ते हैं और वहीं टाउसेन अपना काफी कुछ था, अपने हैंड को प्रेस करता है। अब आगे, अब टाउसेन जैसे अपने हाथों को पिंच करता है, यहाँ पर स्पेस मानो फट जाता है और मानो कितने सालों से जो इसने किलिंग इंटेंट दबा के रखा था उसे ये बाहर निकालता है। पूरा जो सी ऑफ ब्लड था वो ट्रेम्बल करने लगता है और इस दौरान ये बोलता है कि royal royal clan treasure god slaying spear Taosen के नाम पे प्रकट हो जाओ। और जैसे ये बोलता है, वांगलिंग जो कि स्पीयर को निकालता है, सेम स्पीयर को, लेकिन पूरी तरह से नहीं निकाल पाता है। टाउसेन इसे मतलब फुल फॉर्म में निकालता है, सॉलिड फॉर्म में। इसे पकड़कर टाउसेन स्माइल करता है और आगे फेंक देता है जो इसने स्पेस में अभी क्रैक किया था। ये जो भाला था काफी तेजी से प्रकट होता है। इवन जो निर्वाणा शैटरर के बंदे थे वो भी हैरान हो जाते हैं और आसपास जो भी लोग थे इसके ऑरा की वजह से ही कोलैप्स करने लगते हैं। और ये जो रेड लाइट था, जिनके भी ब्लड निकलते बाहर, उन्हें मानो एब्जॉर्ब कर लेता है। और हजार लोग शायद आए थे, उनमें से आधे लोग यहाँ पर मारे जाते हैं। और वैसे भी यहाँ पर कुछ फियर्स बीच थे जो कि कई को मार चुके थे। कुछ लोग यहाँ से भागने लगते और वहीं जो अपना ये था भाला, ये सीधा बाहर निकल जाता है, सी ऑफ डेविल्स में प्रकट होता है। पूरा जो प्लेनेट था सुजाकू अब ये ट्रेम्बल करने लगता है। दस हजार सालों बाद या उससे भी ज्यादा समय बाद रॉयल एंशिएंट गॉड का ये वेपन प्रकट हुआ था और ये भाला आगे बढ़ता है ऑल हेवन के जो थंडर सेलेस्टियल टेम्पल के पैलेसेस थे उस तरफ, और एक पैलेस को ये सीधा आर पार निकल जाता है, मतलब फोड़ते हुए, और बहुत सारे ऑल हेवन के पैलेसेस को तोड़ देता है। कॉर्प सेक्ट वाले भी जो यहाँ पर थे, इनके कई सारे कॉफिन्स कोलैप्स कर जाते हैं। दो लोग और इंजर्ड हुए थे जो कि निर्वाणा शैटरर पर थे, एक ओल्ड वुमेन और एक अलायंस का बंदा था। उन्हें लगा था कि इस भाले को ये रोक सकती है, बट ये इनके चेस्ट में आर पार निकल गया था और इनका ओरिजिन सोल भी कोलैप्स कर जाता है। मास्टर फ्लेम स्पार्क और बाकी एल्डर्स जब देखते हैं तो वो भी हैरान थे। अब जब ये कल्टीवेटर्स अटैक करना चाहते थे तो स्पीयर पलट जाता है और फिर से सी ऑफ डेविल्स में वापस आ जाता है, लैंड ऑफ एंशिएंट गॉड में, और अंदर से एक आवाज आती है कि मैं तुम सभी का वेट कर रहा हूँ। लोग हैरान थे कि मतलब मतलब फ्लेम स्पार्क को तो भरोसा हो जाता है, था भी पहले, लेकिन अब कंफर्म हो जाता है कि वांगलिंग ने जो कहा था वो सही है। और अब फ्लेम स्पार्क जो कि अपने एक पैलेस में बैठे हुए थे, सभी पावरफुल कल्टीवेटर्स को लेकर इस तरफ बढ़ जाते हैं। अब कॉर्सेप्ट सेक्ट वाले भी, ये लोग भी इधर आगे बढ़ते हैं। मतलब पहले इन्होंने अपने मैसेंजर्स भेजे थे, अब तो श्योरिटी थी। लैंड ऑफ एंशिएंट गॉड के अबिस में एक पावरफुल ऑरा शो करती है और एक फिगर प्रकट होता है जो कि बीस फीट लंबा था, ह्यूमन जैसा दिख रहा था, बट कुछ कुछ पाइथन के जैसे इसके बॉडी पर निशान थे, अठारह पाइथन्स के। ये कोई मिस्टीरियस फेरोसियस बीस्ट था, लेजेंड्स में एग्जिस्ट करता था। इसे बेसिकली बनाया जाता था। इस बीस्ट को जी कियोंग कहा जाता है और इस बीस्ट को मतलब ये एक सर के साथ पैदा होता है या बनाया जाता है, लेकिन जैसे जैसे ये डिवोर करता है इसके सरों की संख्या बढ़ते जाती है। वहीं दूसरी तरफ रेन सेलेस्टियल रियल में अचानक से स्पेस होल खुलता है और जैसे ये लोग एंटर करते हैं, वांगलिंग का ग्रुप यहाँ के फ्रैगमेंट्स कोलैप्स करने लगते हैं इतने प्रेशर की वजह से। अब जो यहाँ पर फोर डिवाइन सेक्ट के लोग आए थे वो अज्योर ड्रैगन डिवाइन एम्परर को बचाने के लिए वांगलिंग को फॉलो कर रहे थे और इन्हें आगे जल्दी जल्दी मूव करना था।
नहीं तो फिर किंगलिंग को भी बचाना मुश्किल हो जाएगा। वांगलिंग को याद आता है, मतलब एक आवाज आई थी इसे, अगर आपको याद हो कि मुझे बचा लो, और वांगलिंग उस लोकेशन को ढूंढ लेता है। अज्योर ड्रैगन डिवाइन सेक्ट के एल्डर्स काफी एक्साइटेड थे क्योंकि इस दिन का ये लोग वेट बहुत लंबे समय से कर रहे थे। आगे में जाकर के इन्हें एक माउंटेन दिखाई देता है और वांगलिंग बोलता है यहीं से मुझे वो आवाज आई थी। और फिर से यहाँ पर आवाज आती है कि सेव मी, सेव मी। वांगलिंग रुक जाता है, सभी की तरफ देखता है पर किसी ने नहीं सुना था। और जब ये पूछता है तो एक वाइट हेयर एल्डर बोलते हैं कि तुमने क्या सुना। वांगलिंग फिर से सुनता है कि कोई बोल रहा है कि मेरी मदद करो। सिटुरान ज़्यादा समझता था और वो भी बोलता है लेकिन साउंड नहीं आया है। वांगलिंग भी सोचता है शायद इल्यूजन होगा। अब वांगलिंग आगे तो बढ़ रहा था लेकिन इसके अंदर में एक वो बेचैनी थी, पता नहीं किस कारण से। अब यहाँ पर जब ये लोग जांच पड़ताल करते हैं तो एक एल्डर को फाइनली कंफर्म हो जाता है कि डिवाइन एम्परर यहीं पर है। उनका शायद एक अटैक जो था अज्योर वुड प्रिंट, उसका मार्क यहाँ पर था, मतलब कि इस माउंटेन के अंदर में इनके डिवाइन एम्परर होंगे। और फिलहाल ये लोग इस माउंटेन को हटाने लगते, मतलब चारों सेक्ट मिल करके यहाँ पर इस माउंटेन को उठा रहे थे। धीरे धीरे पहाड़ ठीक ठाक हाइट पे उठ जाता है, पर तभी अचानक से एक गोल्डन रेज ऑफ लाइट इस माउंटेन के आर पार निकल जाती है। फिर दोबारा से एक लाइट आती है। ऐसे बहुत सारे गोल्डन लाइट इस माउंटेन पर अटैक करते हैं। माउंटेन इस समय मानो सन के समान चमक रहा था। तो बेसिकली यहाँ पर एक जेनेसिस रून्स का, या आप बोल सकते हो कि रेस्ट्रिक्शन लगाया गया था। ये लोग जैसे इस पहाड़ी को उठाते हैं वो एक्टिवेट हो जाता है और जो भी एल्डर्स थे उन्हें पीछे हटना पड़ता है। और जब वांगवेर हुजुआन इस गोल्डन लॉक को देखते हैं तो वो शॉक्ड थे और ये लोग खुद पीछे हट जाते हैं। पहाड़ फिर से अपनी जगह पर नीचे बैठ जाता है। और जब ये नीचे बैठ रहा था तो अंदर से आवाज आई थी कि जितने भी फोर डिवाइन सेक्ट के लोग हैं उन्हें इकट्ठा कर लो, इस माउंटेन को डिस्ट्रॉय मत करो, बस सत्तर फीट ऊपर उठा लो। ये जो लॉक है यहाँ पर, ये Celestial Emperor Qing ने लगाया था, मुझे सील करने के लिए नहीं, किसी और चीज को। वो चीज यहाँ से निकलना नहीं चाहिए। अंदर से काफी वीक आवाज आती है। अब जो यहाँ के सबसे पुराने एल्डर थे अज्योर ड्रैगन क्लैन के, वो एकदम इमोशनल हो जाते हैं कि डिवाइन एम्परर, ये तो उन्हीं की आवाज है। अब वांगलिंग भी वांगवेर हुजुआन से हेल्प के लिए बोलता है, तो ये लोग भी बोलते हैं कि हाँ यार इसमें मास्टर्स क्या हो रहा है, ठीक है फिर। और ये बोलते हैं कि हम मिल करके इसे एक सांस के लिए खोल सकते हैं, तो तुम्हें बहुत फास्ट होना होगा। और हुजुआन यहाँ पर अपने रेस्ट्रिक्शंस को एक्टिवेट करती है और गोल्डन लॉक की तरफ बढ़ा देती है। तो टोटल यहाँ पर पैंतीस निर्वाणा शैटर लेवल के कल्टीवेटर्स थे फोर डिवाइन सेक्ट के। और ये जो सेलेस्टियल कपल्स थे ये एक चाबी बनाते हैं उस लॉक को खोलने के लिए, काफी बड़ा सा। और जैसे ही चाबी एंटर करती है रेस्ट्रिक्शन थोड़ा सा हटता है और पहाड़ मतलब सत्तर फीट ये लोग ऊपर उठा देते हैं। पैंतीस निर्वाणा शैटर इन्हें सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन एक सांस के बाद वांगवेर हुजवान बाउंस बैक हो जाते हैं, यानी पीछे आना पड़ता उनको। अब जो ये ओल्ड मैन वगैरह थे इनकी हालत काफी खराब हो जाती है। सत्तर फीट उठाना मतलब बहुत बड़ी बात थी। लेकिन तब तक एक ओल्ड मैन पहाड़ी के अंदर से बाहर आ जाते, काफी एक्साइटेड थे, हालांकि बहुत कमजोर दिख रहे थे। और एक और ओल्ड मैन प्रकट होते हैं बादलों को चीरते हुए। ये कोई और नहीं ऑल सीर था कि ये लगता है मैं राइट टाइम पे हूँ। और ये भी माउंटेन की तरफ बढ़ता है। वांगलिंग हैरान था कि भाई ये क्या करने आ गया, शायद मैं जो बैड फीलिंग के बारे में सोच रहा था ये वही है।
Wang lin इन पर चार्ज करता है, वांगवेयर हुजुआन भी चार्ज करते हैं। ऑल सिर यहाँ पर अपने तीन अवतार्स को प्रकट करते हैं और तीनों को फाइट में उलझा देते हैं और स्माइल करते हैं और एक एक करके तीनों अवतार को एक्सप्लोड करवा देते हैं। और ये बोलते हैं कि वांगलिंग ये ओल्ड मैन, मैं तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ अज्योर ड्रैगन डिवाइन एम्परर को निकालने में। और इस एक्सप्लोजन की वजह से जो पहाड़ था वो सौ फीट ऊपर उठ जाता है और जो ओल्ड मैन थे अंदर में ग्रीन लाइट वाले वो फाइनली बाहर निकल आते हैं और आते ही कहते हैं कि इस पहाड़ को डिस्ट्रॉय कर दो। इधर यहाँ के फ्रेगमेंट्स भी क्योंकि इतना पावर हो रहा था तो कोलैप्स करने लगे थे और जो अपना ऑल सिर था वो पहाड़ के अंदर जा चुका था, वो बाहर निकलता है और जियो ड्रैगन डिवाइन एम्परर जब इसे देखते हैं तो उनका चेहरा अगली हो जाता है क्योंकि इसके हाथ में एक ब्लैक ब्लड था और ऑल सिर उसे लेकर निकलता है और काफी खुश था। वो जो गोल्डन लॉक का पावर था ऑल सिर को फॉलो करता है बट ऑल सिर को फर्क नहीं पड़ रहा था और ये फिर से thanks बोलता है वांगलिंग को तो कि तुमने जो आज किया है, अगर हम फेटेड हैं तो फ्यूचर में फिर मिलेंगे, तब तक तो मैं हेवनली डाओ बन चुका रहूंगा। ऑल सिर एकदम पागलों की तरह हंसता है। अब अज्योर ड्रैगन यानी डिवाइन एम्परर वो अपने मुंह को खोलते हैं ड्रैगन के शेप में ताकि ऑलसिर को डिवोर कर सके और इनके मुंह में से एक तलवार भी निकलता है। अटैक की वजह से ऑलसिर यहाँ पर खून मतलब उसके बॉडी से खून आने लगा था ठीक ठाक, बट फिर भी वो स्माइल करता है और बोलता है कि आप वर्दी हो फोर डिवाइन सेक्ट के स्ट्रॉन्गेस्ट डिवाइन एम्परर कहलाने के, और मुझे अच्छा लगा। और ऑलसिर यहाँ से भाग जाता है। बाकी निर्वाणा शैटर कल्टिवेटर्स इनका पीछा करना चाहते थे बट अज्योर डिवाइन एम्परर इन्हें रोकते हैं कि उसे जाने दो, उस बंदे का कल्टीवेशन बहुत छिपा हुआ है और अगर हम उसे ज़्यादा फोर्स करेंगे तो मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है और फिलहाल जाने दो उसे, क्योंकि मैं वैसे भी मेरे पास अभी ऑरा नहीं है, मैं कितने हज़ारों सालों से ट्रैप हूँ। वैसे अगर मैं बताऊँ तो अज्योर ड्रैगन डिवाइन एम्परर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ऑल सीर से फिलहाल के टाइम में, आगे की बात अलग है। बस इनका कल्टीवेशन क्योंकि ऑरा ही नहीं है इनके पास, नहीं तो ये इसे मार सकते थे। अब अज्योर ड्रैगन डिवाइन एम्परर वांगलिंग को देखते हैं और कहते हैं अच्छा तो तुम न्यू वर्मिलियन बर्ड हो। वांगलिंग हाँ में सर हिलाता है और इन्हें ग्रीट करता है और डिवाइन एम्परर बोलते हैं कि यार देखो हम ब्लड से कनेक्टेड है तो मैं तुम्हें thanks वगैरह तो नहीं बोलूंगा। पर वांगलिंग इनसे पूछता है कि ऑल सिर वो ब्लैक ब्लड वो क्या चीज़ था। अब डिवाइन एम्परर वांगवेयर हुजुआन की तरफ देखते हैं और फाइनली बोलते हैं हेवनली डाओ ब्लड। और उसके बाद ये अपनी कहानी शुरू करते हैं कि जो मास्टर जोंग जुआन है जिन्होंने कल्टीवेशन अलायंस बना लिया है, मैं उनके साथ आया था जब रेन सेलेस्टियल रियल्म कोलैप्स हुआ था। मैं भी यहाँ पर ट्रेजर और स्पेल्स के लिए आया था, लेकिन यहाँ पर बहुत स्ट्रेंज चीज़ें हो रही थी। एक मिस्टीरियस चीज़ की वजह से सेलेस्टियल रियल्म डिस्ट्रॉय हुआ था और वो था ये ब्लैक ब्लड। और जोंग जुआन मैं यहीं पर आए थे। अब पता नहीं कैसे क्या हुआ कि मैं यहाँ पर ट्रैप हो गया और निकल नहीं पाया और मेरी आवाज़ को स्पेशल काइंड ऑफ पर्सन ही सुन सकता था। उसके बाद ये वांगलिंग की तरफ देखते हैं और बताते हैं कि मुझे ये ब्लड यहाँ पर दिखा था जो एम्परर ने सील किया था। जब मैंने इसे अच्छा खासा स्टडी किया, मुझे पता तो नहीं चला इसकी ओरिजिन क्या है, लेकिन उस समय मेरा फोर्थ हेवन ब्लाइट आ चुका था।
अब क्या ही करता मैं, तो इस ब्लड को डिवोर कर गया। लेकिन इनकी आंखों में एक डर था जब ये बता रहे थे इस ब्लड को डिवोर करने का, और बताते कि उसका मैंने थोड़ा सा हिस्सा खाया था, लेकिन मैं बेहोश हो गया और जब मैं जागा तो मेरा फोर्थ हेवन ब्लाइट पास कर चुका था। मेरे बॉडी में ओरिजिन एनर्जी था ही नहीं, तो मेरा जो फोर्थ हेवन ब्लाइट है वो खाली है, इसलिए मैं निकल नहीं पाया, नहीं तो अगर पूरे पावर से आता तो मैं इस पहाड़ को तोड़ सकता था। वांगलिंग पूछता है कि हेवनली डाओ ब्लड ये क्या चीज़ है, क्योंकि इससे फील होता है ये ऑरा ये इसने कहीं देखा था। वो जो तलवार इससे मिला था उस पर सेम ऑरा था क्रिस्टल्स के ऊपर में, वो जो एट स्टार एंशिएंट गॉड की खोपड़ी के ऊपर इसे मिला था। अब ये बोलते हैं डिवाइन एम्परर कि ये तो तुम्हें Celestial Emperor से पूछना चाहिए या उनके लोगों से। अब वांगवे बताता है कि शायद मैं सही सोचता था, और हुजुआन भी बोलती है कि हाँ सौ साल पहले जब सेलेस्टियल रियल्म तबाह नहीं हुआ था तो एक ब्लड जैसा चीज मतलब बारिशों के समान गिरा था, मास्टर ने इसे हेवनली डाओ ब्लड कहा था। और वांगवे बताते किसी को नहीं पता था कि हेवनली डाओ क्या चीज़ है, बट मास्टर का अनुमान ये था कि हेवनली डाओ एक जिंदा चीज़ है। कहा यह भी जाता था कि एंशिएंट सेलेस्टियल रियल्म के टाइम कि ये मर चुका है, लेकिन ये मरा नहीं था, ये सीरियसली इंजर्ड था। तो मास्टर ने इन सभी ब्लड को इकट्ठा कर लिया और ये एक मतलब फीस्ट के आकार के हो गए, और जिन जिन लोगों ने इसे डिवोर किया था वो मर चुके थे। इसके बाद इसे किसी ने डिवोर नहीं किया। और उसके बाद वांगवे अज्योर ड्रैगन की तरफ देखता है, मतलब एक अलग लुक के साथ कि ये मरे कैसे नहीं। और वांगवे एक और चीज बताते कि जैसे ये हेवनली डाओ ब्लड यहाँ गिरा रेन सेलेस्टियल रियल्म में, ये वैसे ही बाकी जो तीन सेलेस्टियल रियल्म्स हैं वहां भी गिरा था और वो जगह भी कोलैप्स हुए थे। बट ये मास्टर का कैसे है जितना उन्होंने स्टडी किया था इस ब्लड को। अब ये लोग यहाँ से निकल रहे थे और अज्योर ड्रैगन डिवाइन एम्परर ये बोलते हैं कि वो जो बंदा आया था मतलब ऑल सीर, जिसने अभी हेवनली डाओ ब्लड को चुराया, शायद उसे बहुत अच्छे से इसके बारे में पता है, बट उसे एक चीज़ पता नहीं कि मैंने इसका थोड़ा सा हिस्सा डिवोर कर लिया था। उसका साइज उतना इसलिए था क्योंकि उसमें मैंने थोड़ा सा अपना ब्लड मिक्स कर दिया था कि किसी को शक ना हो। अब ये वांगलिंग को बोलते कि वर्मिलियन बर्ड मुझे फॉलो करो, क्या क्या हुआ था वो बताओ। वांगलिंग इनसे बोलता है मतलब रेस्पेक्टफुली कि फिलहाल मैं नहीं आ सकता। डिवाइन एम्परर देखते हैं कि ठीक है कोई बात नहीं। अब ये बाहर निकल रहे थे पर अचानक से रुकते हैं कि होली ट्रेजर जब तुम वापस आओगे तो वापस दे देना, और इनकी बात में बिल्कुल भी इमोशन नहीं था। अब ये लोग चले जाते हैं, मतलब फोर डिवाइन सेक्ट वाले। वांगलिंग शांति से खड़ा था, रेन सेलेस्टियल रियल्म कोलैप्स कर रहा था, बट इसके दिमाग में कुछ और चल रहा था। इसने वर्मिलियन जो पुराने वाले डिवाइन एम्परर थे उनके लिए अज्योर ड्रैगन एम्परर को बचाया था, ताकि कोई मतलब इसके जाने के बाद, क्योंकि ये हमेशा तो रह नहीं पाएगा, फोर डिवाइन सेक्ट में रहे जो उन्हें प्रोटेक्ट कर पाए। और बाकी लोग इसे वैसे भी अभी डिवाइन एम्परर मानते नहीं है। कुछ लोग मतलब जूनियर्स तो मानने लगे हैं, बट जो पुराने लोग हैं अभी भी उनके अंदर में रहता ही है ना यार। और वांगलिंग के पास ज़्यादा समय नहीं था, नहीं तो वो लोग भी धीरे धीरे अब मानने लगे थे कुछ पावर्स को इसके देख के। और अज्योर डिवाइन एम्परर शायद उन्हें पता था कि वांगलिंग क्या सोच रहा है, इसलिए उन्होंने इससे होली ट्रेजर मांगा था। वो जानते थे शायद कि वांगलिंग यहाँ पर रहने वाला नहीं है और शायद यहाँ पर इतने एल्डर्स नहीं होते तो शायद वो लेकर जाते। बट एक चीज़ से और लगता है कि इतने लोग मरे लेकिन अज्योर डिवाइन एम्परर को इन सब चीज़ों से फर्क क्यों नहीं पड़ा।
सिटूनान इस दौरान कहते हैं कि क्या ये फोर डिवाइन सेक्ट किंगलिंग को जगा लेते हैं, फिर हम मजे करेंगे। वांगलिंग हंसता है और हाँ में सर हिलाता है। अब इस दौरान वांगवे बताते हैं कि मास्टर ने इनके कहा था कि अगर कोई हेवनली डाउ ब्लड को खा लेता है और मरता नहीं है तो उसकी पर्सनालिटी चेंज हो जाती है। मैं अज्योर ड्रैगन डिवाइन एम्परर से पहले भी मिला हूँ, वो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड इंसान है, लेकिन आज मुझे वो अलग लग रहे थे। वो थोड़े चिंतित थे रेन सेलेस्टियल रियल्म के कोलैप्स होने से, लेकिन फिर भी कुछ अलग थे। पर वांगलिंग फिर भी ओल्ड डिवाइन एम्परर को याद करता है कि आपके ये जो उपकार हैं उसे तो मैं नहीं भूल सकता। फ्यूचर में अगर कभी भी वर्मिलियन बर्ड सेक्ट को कोई भी प्रॉब्लम आया, मैं मर भी जाऊं तो भी आऊंगा साथ देने। और इससे ओल्ड डिवाइन एम्परर की पुरानी बातें भी याद आती है कि अगर प्रेशर ज़्यादा बढ़ा हो, फोर डिवाइन सेक्ट के टॉप पर जाने की उम्मीदें ना हो, हेवन सच में डिस्ट्रॉय करना चाहता हो मेरे फोर डिवाइन सेक्ट को, तब तुम चाहो तो फोर्स नहीं कर सकते हो, मतलब मत करना खुद को फोर्स। और फिलहाल वांगलिंग बोलता है कि हमें टेम्पल चलना चाहिए। वांगलिंग के साथ में वांगवे, हुजुआन, सेटुनान और वो जो फीमेल कॉर्प्स थी, सिल्वर फीमेल कॉर्प्स, वो भी थी। वांगलिंग स्माइल करता है, मतलब हुजुआन समझ रही थी कि वांगलिंग का थोड़ा सा इमोशनल ब्रेकडाउन हो रहा है, जिसे समझाती है। और फिलहाल ये लोग आगे बढ़ते हैं और वांगवे एक तरफ इशारा करते हैं, मतलब आगे आने के बाद, कि शायद ये वही जगह है और टेम्पल शायद इस वाले फ्रैगमेंट में होना चाहिए। वो मास्टर का फेवरेट स्पॉट था और क्योंकि फ्रैगमेंट्स कोलैप्स कर रहे थे तो इन्हें लगातार उन्हें स्टेबल करना पड़ रहा था, कुछ को इनके ऊपर गिर रहे थे तो उन्हें फेंकना पड़ रहा था। और Wangling finally rain celestial temple के आसपास पहुंच जाता है और यहाँ पर भी सक्शन फोर्स काफी ज्यादा था स्पेस कोलैप्स करने की वजह से, और क्योंकि अब ये इतना पावरफुल है तो फ्लेम की मदद से जो इसके लेफ्ट आई में प्रकट होती है इसे काउंटर कर देता है, वर्टेक्स को ही तोड़ देता है और ग्रीन टेम्पल की तरफ बढ़ जाता है। फिलहाल ये टेम्पल का दरवाजा खोलते हैं और अंदर में एक फॉर्मेशन बना हुआ था। हुजुआन भी हैरान थी कि यार ये फॉर्मेशन ये शायद सोल के इफेक्ट को रिवर्स कर सकता है और जो भी सोल आपके बॉडी में हो उसे बाहर फेंक सकता है। वांगलिंग समझ जाता है और ये बोलता है कि एम्परर की बॉडी निकालिए। किंगलिन अभी भी ब्लैक आर्मर में थे और इनके थर्ड आई पर वो ब्लड का मार्क था, मतलब डिवाइन एम्परर के होली ट्रेजर का मार्क, और इनकी आंखें बंद थी। और वांगलिंग भी समय वेस्ट नहीं करता, ये किंग शुआंग की बॉडी तुरंत ही अपने स्टोरेज स्पेस से निकालता है और एक येलो क्रिस्टल भी निकालता है। और वांगलिंग जो किंग शुआंग का बॉडी था वो किंगलिंग से टच करा के रखता है फादर और डॉटर को, ताकि उनके सर एक दूसरे को टच करे। और जैसे वांगलिंग क्रिस्टल निकालता है, किंग शुआंग की बॉडी मानो अपने आप थोड़ा सा मूव करती है और अपने आप अपने पिताजी के सर को टच कर लेती है और यहाँ पर ग्रीन लाइट चमकती है जो कि फॉर्मेशन को एक्टिवेट कर देती है। वांगवे और हुजुआन भी किंगलिंग के बॉडी के आसपास बैठ जाते हैं क्योंकि उन्हें इस रेस्ट्रिक्शन के बारे में पता था। और वांगवे के हिसाब से एक पर्सन और मिसिंग है तो हम जावी को यूज करते हैं क्योंकि ये किंग शुआंग से रिलेटेड है। और फिलहाल ये जावी को बाहर निकालते हैं। जावी किंग शुआंग को देखता है तो थोड़ा सा इमोशनल हो जाता है और फिलहाल हुजुआन बोलते हैं कि शुरू करो। काफी मतलब ये लोग नर्वस भी थे, एक्साइटेड भी थे, फॉर्मेशन को तो स्टडी नहीं कर पाते। और वांगलिंग फिलहाल सिटू को बोलता है कि हमें प्रोटेक्ट करना।
फीमेल कॉर्प्स को कुछ बोलना नहीं पड़ता, वो तो हमेशा से तैयार रहती है। अब हुजुआन एक सील बनाती है और फॉर्मेशन की तरफ गाइड करती है। ये जो क्रिस्टल था वो बीच में आ जाता है और फॉर्मेशन को घेरने लगता है। और वांगलिंग मतलब किंग शुआंग के हाथ को हल्का सा काटता है, उसमें से ब्लड निकालता है और क्रिस्टल पे डालता है। अब जाओई को थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा था, बट क्या ही कर सकता है। अब जब क्रिस्टल एब्जॉर्ब करता है ब्लड को तो रेड लाइट चमकती है उस ग्रीन लाइट के अंदर में, और फॉर्मेशन अब एक्टिवेट हो रहा था। और वांगलिंग उस दौरान बोलता है होली ट्रेजर ब्लड विड्रॉ। तो वो जो ब्लड मार्क था जो कि टाजिया को सील करके था वो अब बाहर आने लगता है। किंगलिंग की बॉडी ट्रेम्बल करती है और यहाँ पर ब्लैक गैसेस फैलना शुरू हो जाती है, डेविलिश ऑरा फैलने लगती है। लेकिन किंग लिन अभी भी जाग नहीं रहे थे, मतलब बस डेविलिश ऑरा बढ़ती है, यानी टाजिया जाग रहा है। अब सभी लोग चिंतित हो जाते हैं कि बगैर टाजिया जाग गया तो सबका मरना पक्का है। और हुजुआन बोलती है कुछ तो मिसिंग है। अब वांगवे भी सोचता है, मतलब नसें इनकी फट जाएंगी कि भाई क्या मिसिंग है, हम तो हर एक चीज कर चुके हैं। वांगलिंग सोचता है कि किंगलिंग की वजह से हम लोग यहाँ पर आए, उन्होंने हमें यहाँ पर बुलाया, लेकिन अगर ये डेविल जाग गया तो पक्का मरेंगे यार। ये लोग उस कहावत को याद करने लगते हैं जो हुजुआन ने इन्हें बताया था। वो एक पहेली celestial emperor king Lin possessed होने के पहले बोल कर गए थे कि रेड क्रिस्टल टेम्पल ऐसा कुछ करके, लेकिन तभी ये जो फीमेल कॉर्प्स थी वो पीछे से बोलती है कि blood of the Wang. Wangling के पीछे से आवाज आती है, वांगलिंग पलटता है, फीमेल कॉर्प्स तुरंत ही अपना मुंडी नीचे कर लेती है। वांगलिंग बोलता है बोलो, मानो ये लड़की अभी पहली बार बोलना शुरू की हो। अब फीमेल कॉर्प्स बोलती है कि फ्लावर इंपीरियल कॉन्कोबाइन ने कहा था कि मास्टर ने ऐसा बोला है, मतलब एम्परर किंग लिन ने, कि कोई सरनेम वांग वाला आएगा जो उन्हें बचाएगा। वांगलिंग को भी समझ में आ जाता है, यह तुरंत ही उस क्रिस्टल पे अपना भी ब्लड डालता है। उधर डेविलिश ऑरा पीक पर पहुंच चुकी थी और लगभग जागने ही वाली थी, पर जैसे वांगलिंग का ब्लड क्रिस्टल पे गिरता है, रेड और ग्रीन लाइट और ज्यादा चमकती है, क्रिस्टल रोटेट करने लगता है। वांगवे और हुजवान की ऑरा धीरे धीरे खत्म होने लगती है, ये लोग काफी वीक हो जाते हैं। वांगलिंग का भी सेम हाल होता है, इसके अंदर जो भी सेलेस्टियल ऑरा थी वो खत्म हो जाती है, मतलब क्रिस्टल सबकी ऑरा एब्जॉर्ब कर लेता है और ज्यादा चमकने लगता है, फॉर्मेशन एक्टिवेट हो जाता है। वांगलिंग मतलब इसकी आंखें एकदम बेहोशी जैसी होने लगती है, सबका सेम हाल था। और जब सबको होश आता है तो ये एक अलग ही ब्लैक सी के अंदर थे और एक आवाज आती है कि तुम जाग चुके हो। वांगलिंग पलट के देखता है, इसके पीछे में एक वुमेन दिखाई देती है सफेद कपड़ों में, क्या ही सुंदर थी वो, लेकिन काफी कोल्ड ऑरा थी। ये किंग शुआंग की ऑरा थी, किंग लिन की बेटी की। वांगलिंग इनसे पूछता है कि क्या आप रिवाइव हो चुकी हैं? ये बोलती हाँ टेम्प्रोरी रूप से। और वांगलिंग पूछता है ये जगह कौन सी है? ये बताती है कि मेरे फादर का सी ऑफ कॉन्शियसनेस। यहाँ पे ग्रीन लाइट भी चमकता है, ग्रीन लाइट भी चमकता है। वांगवेर हुजवान भी प्रकट होते हैं और किंग स्वान अगर किसी को देख के थोड़ी खुश भी होती है तो वो थी हुजवान। वांगवे को तो ये भाव भी नहीं देती है। जावी जैसे टिंगेर बोलता है, किंग शुआंग डांट देती है, कौन टिंगेर? अगर तुमने मुझे फिर से टिंगेर बोला तो तुम्हारा कॉन्शियसनेस खत्म कर दूंगी। जावी शांत हो जाते हैं। वांगलिंग को थोड़ा बुरा लगता है, बट ये क्या ही कर सकता था।
वांगवे को तो पहले से पता था कि भाई ऐसा ही कुछ होगा, इसलिए उसने जावी को समझाया भी था। हुजवान कुछ बोलने ही वाली थी, तभी यहाँ पर डेविलिश ऑरा भी प्रकट होने लगती है और एंशिएंट डेविल यहाँ पर प्रकट होता है। इसकी आंखें एकदम लाल थी और ये चिल्लाता है कि किंगलिन के सी ऑफ कॉन्शियसनेस में हो, फिर भी यहाँ पर भी मारे जाओगे। पर तभी यहाँ पर अचानक से एक पर्सन प्रकट होते हैं जो कि एक मिडिल एज मैन थे, दिखने में काफी हैंडसम, सेलेस्टियल टाइप ऑरा, और इन्हें देखकर वांगवे और हुजुआन एक्साइटेड हो जाते हैं, मास्टर कह के बुलाते हैं। किंग शुआन भी प्यार से बोलती है फादर। किंगलिन हाथ हिलाते कि हाँ चलो सही है, बट ये काफी सीरियस थे, एक हवा का झोंका देते और एंशिएंट डेविल एक जो अटैक करता है अपने राइट हैंड से, उसे तुरंत ही डिस्ट्रॉय कर देते। और टाजिया बोलते हैं किंगलिंग तुम बहुत कमजोर हो चुके हो, फिर भी तुम मतलब बैटल करना चाहते हो, तुम क्यों नहीं अपनी बॉडी मुझे दे देते, मैं और ज़्यादा पावरफुल हो जाऊंगा, हम दोनों फ्यूज हो जाएंगे और, और भी ज़्यादा पावरफुल बनेंगे। बट किंगलिंग इस दौरान वांगलिंग की तरफ देखते हैं, इनकी आंखों में भी मानो एक लॉ जैसा पावर हो, मानो वांगलिंग के सीक्रेट्स को ये देख सकते थे। और वांगलिंग के आईब्रोज के बीच में एक फैमिलियर ऑरा प्रकट होती है, मतलब वांगलिंग समझ जाता है कि यार ये मुझे देख चुके हैं पूरी तरह से। और किंगलिंग बोलते हैं कि तुम क्वालिफाइड हो मेरे इनहेरिटेंस को हासिल करने के लिए और मेरे आखिरी डिसाइपल बनने के लिए। वांगलिंग जब तक कि रिएक्ट कर पाता, ये वांगलिंग के बॉडी में एंटर कर जाते हैं। इसके बॉडी में पेन होता है, मतलब एक अलग पावरफुल इंसान थे ये। और अंदर से बोलते भी हैं कि तुम्हारा सोल वीक नहीं है, अच्छी बात है। अब फिलहाल वांगलिंग की बॉडी को ये कंट्रोल कर रहे थे। ऐसा वांगलिंग के साथ दूसरी बार हो रहा था। इसके पहले स्कैटर्ड डेविल ने इसकी बॉडी को यूज किया था, आई गेस ब्लड एंसेस्टर या किसी से बैटल में, लेकिन उस फीलिंग से ये फीलिंग ज़्यादा स्ट्रॉन्गर था, बहुत ज़्यादा, मतलब वो फीलिंग चींटी के समान था और ये अलग लेवल पे है। और किंगलिंग फिर बोलते हैं कि तुम्हारा कल्टीवेशन अभी कम है। और उसके बाद अब वांगलिंग के बॉडी में तो ये थे, तो वांगवे से बोलते हैं कि तुम्हारा कल्टीवेशन मुझे चाहिए। वांगवे हाँ में सर हिलाते हैं और वांगलिंग के बॉडी में एंटर कर जाते हैं। वांगलिंग का पेन और बढ़ जाता है। फिर ये बोलते हैं कि हु जुआन, किंग शुआन और तुम, तुम भी आ जाओ, मतलब जावी को भी बोलते हैं। सभी इस समय वांगलिंग की बॉडी में फ्यूज हो जाते हैं, पेन काफी बढ़ जाता है। और फिर ये बोलते हैं कि मैं तुम्हारी बॉडी को लूंगा नहीं, मतलब बस तुम्हें अपना स्ट्रेंथ दे रहा हूँ, तुम्हें लॉ की भी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, तुम्हें मेरे हर एक सेलेस्टियल स्पेल का एक्सपीरियंस हो जाएगा, निर्वाणा वॉइड लेवल का तुम बैटल देखोगे, और यही मैं तुम्हें एक फॉर्च्यून दे रहा हूँ क्योंकि तुमने मुझे बचाने आए। और इस समय किंगलिंग की बॉडी गायब हो चुकी थी। वांगलिंग एक पावरफुल ऑरा यहाँ पर फील करता, मतलब थर्ड स्टेप का पावर फिलहाल वांगलिंग फील कर सकता था। पेन तो हो रहा था बट वांगलिंग इन्हें भूल जाता है और अब ये टाजिया से बैटल करने के लिए आगे बढ़ता है। टाजिया की आंखों में डर था और इसे समझ में आ चुका था तो किंगलिंग का असली तुरुप का इक्का ये वांगलिंग था। अब वांगलिंग का जो ये लॉ पावर फैलता है, यानी कि किंगलिंग का, ये पूरा स्पेस एक डेजर्ट पैलेस में बदल जाता है, मतलब पूरे बालू वगैरह फैले हुए दिखते हैं। टाजिया का एक्सप्रेशन और बदलता है और एक क्लॉ अटैक वांगलिंग पर मारता है और कुछ मंत्र पढ़ता है एंशिएंट ऑर्डर वाले। एक ब्लैक ब्लेड निकालता है स्पेस से और वांगलिंग पर फेंक देता है। वांगलिंग देखता है और ये अपने ही स्पेल यूज करता है, कॉल द विंड, और इस बार तेरह ड्रैगन्स बनते हैं और इनका मोमेंटम इतना खतरनाक था कि टाजिया को पीछे भागना पड़ता है। इसके आठों स्टार्स रोटेट कर रहे थे और फिर से एंशिएंट ऑर्डर के मंत्र पढ़ता है और एक स्पेल यूज करता है बाउंड्री।
और ब्लैक लाइंस फैलने लगती हैं, जो कि एक एक स्पेस, एक एरिया बनाने लगती है, एक अलग रियल, मतलब इस स्पेस के अंदर कोई भी अटैक एंटर नहीं कर सकता। और फिर एक दूसरा स्पेल यूज करता है, हेवेंस डेवोर, और अपना मुंह खोलता है। बट वांगलिंग को मानो फर्क नहीं पड़ रहा था। तेरह ड्रैगन्स आगे बढ़ते रहते हैं और एक ट्रेजर में बदल जाते हैं, मतलब तेरह ड्रैगन एक काले भाले में। कहा ऐसा जाता कि बाईफान का जो स्पेल था अगर उसे पूरे पावर तक कल्टीवेट कर लिया जाए तो वो एक ट्रेजर में बदल जाता है। टीचर ने जो कुछ बनाया होगा ऐसा इसे किंग शुई ने बताया था। और वांगलिंग ने मतलब इन चीज़ों को पहले नहीं देख पाता था क्योंकि किंग शुई ने एक सील लगाया था कि वांगलिंग का जब लेवल बढ़ेगा तब इसे चीज़ें धीरे धीरे समझ में आएंगी। अब क्योंकि इसका पावर लेवल अचानक से बढ़ जाता है तो वांगलिंग वो सीक्रेट्स जो इसके माइंड में था वो देख पाता है जो किंग सुई ने सील किया था। और ब्लैक स्पेयर इतना पावरफुल था कि ये जो टाजिया ने मुंह बनाया था ये तुरंत ही फट जाता है। बात ऐसी थी कि इवन बाईफान भी ग्यारह ड्रैगन्स को ही सम्मन कर सकते थे, बट वांगलिंग ने आज तेरह ड्रैगन सम्मन्स कर लिए थे। तो हेवन डेवरिंग स्पेल को वांगलिंग तोड़ देता है और फिर इसका ये जो ब्लैक स्पीयर था वो उस बाउंड्री से टकराता है। बाउंड्री में भी क्रैक्स आने लगते हैं और ये भी कोलैप्स कर जाता है। और ब्लैक स्पीयर टाजिया की बॉडी से टकराता है। टाजिया काफी पीछे जाके गिरता है, फिर से अपनी बॉडी को बना लेता है। लेकिन ये डर चुका था, डर और बढ़ता है। अब ये भागना चाहता था पर कहाँ भागेगा। और वांगलिंग भी बोलता है ये तो अभी शुरुआत हुआ है, मुझे कुछ थर्ड स्टेप के स्पेल्स फील तो करने दो, क्योंकि फिलहाल ये किंगलिंग के सी ऑफ कॉन्शियसनेस में था तो कहाँ ही भागेगा, एक पिंजड़े में फंसा हुआ था। अब ये पलटता है, इसकी आंखों में पागलपन था और इसके आठ स्टार्स थे, उनमें से तीन को कोलैप्स करवा देता है। तो डेविलिश ऑरा किंगलिंग के सी ऑफ कॉन्शियसनेस को घेर लेती है, एक वॉर्टेक्स बनाने लगती है और इसमें से जो सक्शन फोर्स निकलता है, इवन वांगलिंग के कपड़े भी इस हवा में लहर रहे थे। बट वांगलिंग शांत था। वांगलिंग जानता था इसे बैटल करना पड़ेगा अगर इसे किंगलिंग के पावर्स को समझना है, लॉ को समझना है, तो जितना ये बैटल करेगा इनके पावर के साथ इसे उतना समझ में आएगा। और ऐसा नसीब बहुत कम लोगों को मिलता है, इसलिए वांगलिंग ये बैटल जल्दी खत्म नहीं करना चाहता था। अब टाजिया का पावर बढ़ जाता है थोड़े समय के लिए, क्योंकि इसने तीन स्टार्स को एक्सप्लोड कर दिया था। और अब यह टाजिया गुस्से में चिल्लाता है कि मैं टाजिया, मैंने बेलुओ को डिवोर किया, पुराने तीन एंशिएंट डेविल्स को भी अपने ही क्लैन के मैं यूज कर रहा हूँ डेविल शैडो, मेरे गुस्से को, मेरे उदासी को, मेरे लालच को, मतलब बहुत सारे जो सड रिपूज होते हैं उन्हें, काम क्रोध मोह लोभ वासना वगैरह चीजों को, ताकि मैं एक पावरफुल स्पेल बना सकूं। डेविलिश ऑरा और बढ़ती है और फिलहाल ये उस ऑरा को यूज करता है, ancient devil heavenly Tao, four designer, four desire finger, मतलब इसके पास चार डिजायर्स थे, तो चार प्रकार के इमोशंस वांगलिंग की तरफ पड़ते हैं। और साथ में इसमें ये एक और ऑरा फ्यूज करता है रेड कलर का, हेवेंस की ऑरा, जिसमें डिजायर की भी ऑरा मिक्स थी। तो चारों ऑराज अलग अलग थी, मतलब ग्रीड की ऑरा, डिजायर की, सैडनेस की, एंगर की, सभी को ये मिक्स करके वांगलिंग भी देखता है कि यार ये स्पेल नॉर्मल तो नहीं है। एक मानो पानी का झोंका सा बनता है समुद्र का, वांगलिंग की तरफ चार्ज कर चुका था। वांगलिंग इस बने हुए इमोशंस के रिवर को तलवार से काटने को देखता है और जब ये ऑरा इसे टच करती है तो वांगलिंग को ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा था, मानो ये न्यूट्रल था। इसने 128 तलवार निकाले थे वांगलिंग ने एक फॉर्मेशन से इस ऑरा को ये काउंटर कर रहा था। पर टाजिया का गुस्सा बढ़ते जाता है, पागलपन, और ये बोलता है मैं अपने डेविल सोल को यूज कर रहा हूँ एंशिएंट डेविल डाओ पैटर्न को समन करने के लिए। और यहाँ पर स्पेस में दस हजार स्पेस होल्स टाइप्स होते हैं और ये जो 128 तलवार थे वांगलिंग के उसको काउंटर करने के लिए बढ़ते हैं। तलवारें कांपने लगती है और ये जो ऑरास थी वांगलिंग की तरफ बढ़ती है, मतलब तलवारों के आर पार। टाजिया इधर पीछे हटता है, कुछ हैंड साइंस फिर से बनाता है, पागलपन इसका बढ़ते जा रहा था। पर वांगलिंग ये आगे बढ़ता है, ब्लैक रिपल्स को देखता है। ये रिपल्स में ऐसे पावर थे जो कि आपके ओरिजिन सोल को अटैक कर सकते हैं। और वांगलिंग जानता था कि अगर ये टाजिया नाइन स्टार पे होता तो शायद इसका इफेक्ट वांगलिंग पर आता, बट अभी कोई फर्क नहीं आएगा। और ये जो ऑरा थी वांगलिंग के आर पार निकल जाती है, वांगलिंग को कुछ नहीं होता है। टाजिया देखकर समझ जाता है कि किंगलिंग ने तुम्हें बॉडी ऑफ लॉ दे दिया इनहेरिटेंस में। टाजिया भागता है, वांगलिंग इस पर स्टॉप स्पेल यूज करता है और टाजिया बीच हवा में रुक जाता है और इसकी बॉडी से वो जो डेविलिश ऑरा थी अपने आप बाहर निकलने लगती है। वांगलिंग अब इसके करीब पहुंचता है टाजिया के फोरहेड के पास और इसका इनविजिबल हैंड मतलब वांगलिंग का हाथ टाजिया के फोरहेड को टच करता है। टाजिया काफी पीछे जाके गिरता है, चीखता है। इसके आसपास एक लॉ फोर्स था जिसके वजह से ये कुछ कर ही नहीं पा रहा था, डेविलिश ऑरा को भी यूज नहीं कर पा रहा था। अब गुस्से में ये अपने स्टार्स को फिर से फोड़ने लगता है, लेकिन वांगलिंग इसे कई बार मतलब उस लॉ पावर से सात बार पीछे फेंकता है। टाजिया मतलब क्या ही करे। और गुस्से में बचे हुए जो पांच स्टार्स थे, तीन तो पहले फोड़ चुका था, उसे ये फोड़ देता है। वांगलिंग काफी खुश होता है। ये बस टाजिया को इसके स्टार्स को फुड़वाना चाहता था, तब जाकर के टाजिया अपना सबसे पावरफुल अटैक रिलीज कर सकता था। तो अब ये जो ऑरा थी बहुत स्ट्रांग थी और टाजिया गुस्से में कहता है कि तुमने मुझे फोर्स कर दिया, मैं तो मरूंगा, लेकिन अब तुम इस nine star ancient devil spell के साथ, जिसे कि पर्पल क्लाउड डेविल कैलामिटी कहा जाता है, तुम भी मारे जाओगे। तो स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।